आज 21 अक्टूबर 2019 है पुर्व केंद्रिय मंत्री नागमनी ने जद्यू सेज्तिफा दे दिया पत्ना के बिहार राजी पंचायती पडिशत हाल में आयोजीत सम्वादाता संवेलन में नागमनी ने यह जानकारी दी उन्होंने वर्तमान सरकार की कारिशेली पर सवाल खड़ा किया उन्होंने कहा 29 फरवड़ी 2020 को पत्ना के गांधी मैदान में कुईरी महरैला आयोजीत करें। दूर दर्सिता के कारण सारे 9 लाख म्यूटेशन के मामले लंबित चल रहे हैं। दलितों को मंदिर में प्रविश कराया। पुरू सानसत सजने धिकार लोकतांत्रिक के अध्यक्ष राजे सरंजन उर्फ पपू यादब जहां भी आम लोगों को परिशान देखते हैं। उनकी साहता करने चले जाते हैं। एक पखवारे से पटना के जल जमाओ में फंसे लोगों की साहता के बाद हुए जहानाबाद महुच गए। और वहाँ दो पक्षों के बीच हुए जहरप और आगजनी के पिडितों को दस-दस हज्जार ततकाल सहता रासी दिया। राजत सुप्रीमो लालू परसाद की सेहत अच्छी नहीं है। रिम्स में इलाज सही नहीं हो रहा है। लालू परसाद से मिलकर लोटने के बाद उनके पुत्र से बिहार, विधान सभा में पर्तिपक्ष के डेता तेजस्वी काफी गंभीर दिखे। उन्होंने कहा अगर बेल हो जाता तो उनको हाईयर हेल्थ सेंटर ले जाते। हेल्थ के आधार पर ही नियाले में बेल के लिए आवेदन भी दिया गया है। कहा तो यह भी गया है कि अभी तक पांच आतंकी घुस चुके हैं। इन में तीन सूटर बताए जा रहे हैं। यह सभी बड़ी आपरादिक घटना को अंजाम देने की फिराक में थे। सभी भड़ा के मकान में रह रहे थे। मदमनी जिले में उतपाद विभाग कारियाले पर दो दर्जन लोगों ने हमला बोल दिया। हमला एक शाडावी को गिरिफतारी की विरोध में हुई थी। इस घटना में उतपाद निरिक्षक शोरी भूशन घायल हो गये। बिहार के उपमुग मंत्री शुशिल कुमार मोदी ने बिहार के सबसे बरे सौर उर्जा का उद घटन बेगुसराय में किया। यह सौर उर्जा केशफ कोली स्टोरेज में लगाये गया है। पटना में पुलीस को नकली नोटों का कारखाना मिला है। वहां से नकली नोट वो कई समान मिले हैं। दो लोगों को गिर्फतार भी किया गया है। उनसे पूश्तास जारी है। लखिसरा में पीडियस की बहाली में घोर ओन यमियत्ता के विरोध में अनसन पर बैठे लोगों का सुरिगरा के विधायक परलाद यादव ने समर्थन किया और जिला प्रशाशन पर भराश निकाली। मेट्रिक की बिहार बोट की शेंटर अप छात्रों की परिक्षा साथ नॉवंबर से होगी। इसके लिए सीडुद जारी कर दिये गए हैं। ये थी बिहार की महतपुर्ण खबरें। खबरें कैसी लगी अपना सुझाओ कमेंट बॉक्स में दें। अगर हमारा ये वीडियो आप फेस्बुक पेज के माधियम से देख रहें तो फेस्बुक पेज लाइक करें। अगर हमारा ये वीडियो आप यूट्यूब पर देख रहें तो यूट्यूब चैनल दे न्यूज नाइनेक सब्सक्राइब करें।